दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे मैथ्स के इंपॉर्टेंट प्रश्नों की जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है दोस्तों, हम वही क्वेश्चन बताते हैं जो एग्जाम में पूछे जा चुके हैं या फिर पूछे जाने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, जो कंसेप्ट पर आधारित प्रश्न होते हैं, जो सेट पैटर्न के क्वेश्चन होते हैं, वही क्वेश्चन दोस्तों हम कराते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ए अकेला एक कार्य 20 दिनों में कर सकता है और बी अकेला उस कार्य को 30 दिनों में कर सकता है, तो वे दोनों एक साथ कार्य शुरू करें तो आधा कार्य कितने दिनों में पूरा हो जाएगा? तो आधा कार्य पूछा है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, देखिए ए एक काम को कितने दिन में कर रहा है? 20 दिन में कर रहा है, और बी उस काम को कितने दिन में कर रहा है? 30 दिन में कर रहा है। ठीक है दोस्तों, ए 20 दिन में कर रहा है, बी 30 दिन में कर रहा है। तो इनका क्या करेंगे दोस्तों, एलसीएम ले लेंगे। कितना आएगा इन दोनों का एलसीएम आएगा आपका 60। ले लिया, 20 से 60 को डिवाइड कर दीजिए, तीन बारी जाएगा, 30 से कर दीजिए, दो बारी जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब क्या करेंगे, दोनों मिलके पूछा ना, दोनों एक साथ काम करेंगे तो ये तो आ गया ए का, ये आ गया बी का, दोनों को एक साथ पूछा गया तो दोनों को साथ के लिए क्या करेंगे, मिला देंगे, पाँच आ जाएगा, पाँच से इस टोटल काम में डिवाइड कर देना साठ में। ठीक है दोस्तों, कितनी बारी जाएगा, बारह बारी जाएगा। तो दोनों साथ मिलकर करेंगे काम को तो बारह दिन में कर देंगे, लेकिन आधा काम पूछा है, आधा कार्य पूछा गया है। ठीक है दोस्तों, आधे के लिए क्या करेंगे दोस्तों, दो से इस बारह में डिवाइड कर दीजिए तो इसका आधा आ जाएगा, मतलब छः दिन आ जाएगा। यही क्या हो जाएगा आपका आंसर, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। आधा कार्य की जगह यदि पूरा कार्य पूछा जाता तो बारह दिन आंसर हो जाता, आधा पूछा गया है तो दो से डिवाइड दे दीजिए बारह में, आधा निकल के आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसका एक दूसरा तरीका भी है। ठीक है दोस्तों, ए कितने दिन में कर रहा है, बीस दिन में कर रहा है तो बीस लिख लीजिए, बी कितने दिन में कर रहा है, तीस दिन में कर रहा है तो तीस लिख लीजिए। ठीक है, दोनों बीस और तीस मल्टीप्लाई में लिख लिया। अब देखिए साथ मिलके कर रहे हैं तो साथ मिलके लिए क्या करेंगे, दोनों को प्लस कर देंगे, इन दोनों को प्लस कर देंगे तो कितना आ जाएगा, पचास आ जाएगा। एक जीरो से एक जीरो काट दीजिए, पाँच चौक के बीस होता है, चार तिया बारह होता है। और ये बारह क्या निकल के आया है, पूरा काम खत्म करने के लिए, तो इसका आधा कर लेंगे, आधा पूछा गया तो आधा दो से डिवाइड कर दो तो कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा। तो कितने दिन में हो जाएगा काम, आधा काम छः दिन में हो जाएगा। तो आप चाहे ऐसे कर लो इस ट्रिक से, चाहे एलसीएम वाली ट्रिक से कर लो, कैसे भी कर लो, आंसर दोस्तों आपका एक ही आएगा। तो मैंने आपको दोनों ट्रिक बता दी हैं, आपको जो अच्छी लगे उससे कर सकते हैं। अब देखेंगे दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, दो पाइप ए और बी एक टैंक को 20 मिनट और 30 मिनट में भर सकती हैं, यदि दोनों पाइप एक साथ खोल दिए जाएं तो टैंक को भरने में कितना समय लगेगा। ठीक है दोस्तों, देखिए ए कितने दिन में कर रहा है, ए बी, ए का बीस, ए का टाइम है 20 मिनट और बी का टाइम है दोस्तों 30 मिनट। ए का टाइम 20 है तो 20 लिख लिया, बी का 30 है तो 30 लिख लिया, दोनों का ले लेंगे एलसीएम कितना आएगा, 60 आएगा। 20 से 60 को डिवाइड किया तीन बार जाएगा, 30 से करेंगे दो बार जाएगा।
पूछा गया दोनों पाइप एक साथ खोल दिया जाए तो दोनों को प्लस कर देंगे, कितना आ जाएगा? पाँच आ जाएगा। तो इस साठ में पाँच से डिवाइड दे दीजिए, कितनी बारी जाएगा? बारह बारी जाएगा। तो यही क्या हो जाएगा दोस्तों, आपका आंसर हो जाएगा। कितना? बारह मिनट। यदि आपसे आधा पूछ लिया जाता, आधा टैंक भरने में कितना समय लगेगा, आधा पूछा जाता तो बारह में दो से डिवाइड कर दे तो कितना? छः मिनट लगते। मतलब पूरे टैंक को भरने में तो बारह मिनट लग रहे हैं और आधे टैंक को भरने में कितने लगेंगे दोस्तों? छः मिनट लगेंगे। तो उम्मीद करता हूँ ये कंसेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा। इसे दूसरी ट्रिक से भी कर सकते हैं। देखिए कैसे, ए का टाइम कितना है? बीस है तो बीस लिख लेंगे, मल्टीप्लाई बी का तीस है तो तीस लिख लीजिए, दोनों को प्लस कर देंगे, कितना आ जाएगा? पचास आ जाएगा। एक जीरो से एक जीरो काट दीजिए, पाँच छः तीस होता है और छः दूनी कितना हो जाएगा? बारह हो जाएगा। तो ऐसे भी आंसर आपका कितना आ गया? बारह आ गया। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपका बहुत अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक नल किसी हौज को 25 मिनट में भर सकता है और दूसरा 50 मिनट में खाली कर सकता है। यदि दोनों नल एक साथ खोल दिए जाएं तो हौज कितना समय में भरेगा? ठीक है दोस्तों, देखिए पहला नल ए है, मान लीजिए पहला नल ए है, कितने भर रहा है? 25 मिनट में भर रहा है। दूसरा नल बी है, कितने में खाली कर रहा है? 50 मिनट में खाली कर रहा है। दोस्तों ये भरने वाला है, ये खाली करने वाला है। पिछले क्वेश्चन देखा था दोनों नल भरने वाले थे, लेकिन इसमें पहला भरने वाला है, दूसरा खाली करने वाला है, लेकिन ट्रिक से उसी से करेंगे, एलसीएम वाली से कर लीजिए। दोनों का एलसीएम ले लेंगे, कितना आ जाएगा? दोनों का एलसीएम आ जाएगा पचास। पच्चीस से पचास को काटेंगे दो बारी, पचास से काटेंगे तो एक बारी कट जाएगा। ठीक है दोस्तों, आप देखिए यदि दोनों भरने वाले होते तो दोनों को प्लस कर लेते हैं, लेकिन ये खाली करने वाला है, ये भरने वाला है, तो भरने वाले में से खाली करने वाले को माइनस कर देंगे, दोनों में दो में से एक को घटा देंगे। जब साथ में भरते हैं तो दोनों को प्लस कर देते हैं, जब एक खाली करने वाला होता है तो खाली करने वाले को माइनस कर देते हैं, दो में से एक को माइनस कर देंगे, कितना बचेगा? एक बचेगा। दो में से एक को कर देंगे माइनस, कितना बचेगा? एक बचेगा। तो इस पचास में एक से करना है डिवाइड, कितना आ जाएगा दोस्तों? पचास ही आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। कितना टाइम लगेगा? पचास मिनट लगेंगे। ठीक है दोस्तों, दूसरी वाली ट्रिक क्या है? पहला नल 25 मिनट में भर रहा है तो 25 लिख लीजिए, मल्टीप्लाई में दूसरा 50 में खाली कर रहा है तो 50 लिख लीजिए। डिवाइड में क्या लिखेंगे? देखिए पहला क्वेश्चन क्या देखा था हमने, दोनों को प्लस कर देते क्योंकि दोनों भरने वाले होते, लेकिन इसमें एक खाली करने वाला है तो अंतर कर देंगे, दोनों का अंतर कर देंगे, कितना आ जाएगा? 25 आ जाएगा। 25 से 25 कैंसिल हो जाएगा, कितना बचेगा आपका? 50 बचेगा। तो यहाँ भी आपका आंसर 50 आया है और यहाँ भी आपका आंसर 50 आया है। कैसे भी कर लो दोस्तों, आपका आंसर एक ही आएगा। उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। आप देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, दो नल एक हौज को तीन तथा चार घंटे में भर सकते हैं तथा एक नल उसे दो घंटे में खाली कर सकता है। यदि तीनों नल एक साथ खोल दिए जाएं तो हौज कितने समय में भरेगा? ठीक है दोस्तों, दो नल हैं, तीन घंटे में भर रहा है एक और चार घंटे में मान लीजिए एक पहला नल है ए, ये कितनी देर भर रहा है कि तीन घंटे में भर रहा है। दूसरा नल है बी, ये कितने भर रहा है? चार घंटे में भर रहा है। ठीक है दोस्तों, लेकिन एक नल और है जो दो घंटे में खाली कर रहा है। कौन सा नल है? वो सी नल है जो आपको दो घंटे में खाली कर रहा है। ठीक है दोस्तों, ए भी भर रहा है, बी भी भर रहा है, लेकिन सी नल क्या कर रहा है? दो घंटे में खाली कर रहा है। लेकिन ट्रिक आपकी वही रहेगी, एलसीएम वाले ट्रिक से ही सॉल्व करेंगे। इनका एलसीएम ले लेंगे दोस्तों, एलसीएम कितना आ जाएगा? बारह आ जाएगा। तीन से बारह को डिवाइड करेंगे, तीन चौके बारह, चार से करेंगे तो तीन बारी जाएगा, दो से करेंगे तो छः बारी जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए क्या करना है। मैंने आपको बताया था जो भरने वाले हैं उन्हें कर लेंगे प्लस, जो खाली करने वाला है उसे कर देंगे माइनस। तो इन्हें तो प्लस कर लेंगे क्योंकि पहला भी नल भी भर रहा है, ए भी और बी भी भर रहा है, दोनों को प्लस कर लिया। लेकिन सी खाली कर रहा है तो सी को क्या कर देंगे? माइनस। तो इन दोनों को हमने जोड़ा, कितना आ गया? सात। सात में से माइनस क्या कर देंगे? छः को माइनस कर देंगे। सात में से क्या करेंगे? इस छः को माइनस कर देंगे, कितना बचेगा? एक बचेगा। तो इस एक से इस बारह में आप डिवाइड दे दीजिए। बारह में क्या करना है? एक से डिवाइड दे दीजिए, आपका आंसर कितना आ जाएगा? बारह। तो कितना समय लगेगा? बारह घंटे का समय लगेगा। ठीक है दोस्तों, अब आपसे इस टाइप का कैसा भी क्वेश्चन पूछ लिया जाए आप उसे दो से तीन सेकंड में ही सॉल्व कर लेंगे। ये दोस्तों आपकी एलसीएम ट्रिक है। एलसीएम ट्रिक से दो नल हो, तीन नल हो, चार नल हो, कितने भी नल हो, एक नल खाली करने वाला है या दो नल खाली करने वाले हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों इस टाइप का क्वेश्चन यदि आपसे पूछ लिया जाएगा एग्जाम में तो उसे आप छोड़ेंगे नहीं, दो से तीन सेकंड में ही सॉल्व कर देंगे। दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।